Hello friends, welcome to my channel StudywithShruti. तो हमने अपनी लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था कि प्रोसेस ऑफ हेल्थ असेसमेंट क्या होता है। एक पूरा स्पेसिफिक जो है एक प्रोसेस होता है जो कि सिस्टमेटिक वे से किया जाता है। तो उसका सबसे पहला जो स्टेप था वो था हिस्ट्री कलेक्शन। हिस्ट्री कलेक्शन क्या होता है? ये फर्स्ट पैरामीटर होता है हेल्थ असेसमेंट का। नर्स जो है वो कलेक्ट करती है इन्फॉर्मेशन जो कि हमें या तो पेशेंट या फिर जो प्राइमरी केयर गिवर है वो हमें प्रोवाइड करती है। अगर हम कंपोनेंट्स की बात करते हैं हिस्ट्री कलेक्शन की, तो सबसे पहले आता है डेमोग्राफिक प्रोफाइल या फिर आइडेंटिफिकेशन डाटा। उसके बाद chief complaints, present medical history, past medical history, past surgical history, family history, personal history और फिजिकल असेसमेंट। ठीक है, तो सबसे पहले आता है डेमोग्राफिक प्रोफाइल या फिर आइडेंटिफिकेशन डाटा। इसको हम एक तरीके से बायोग्राफिकल डाटा भी कह सकते हैं कि जिसमें हमें पेशेंट की जो भी आइडेंटिफिकेशन की डिटेल्स होती हैं वो सब इसमें हमें कलेक्ट करनी होती हैं जब भी हमारा उनसे फर्स्ट कॉन्टैक्ट होता है या फिर जब भी हमें एक पेशेंट को एडमिट करना है तो उस टाइम पे हम ये सारी इन्फॉर्मेशन उनसे लेते हैं। तो इसमें क्या क्या आता है, पेशेंट का name, age, U H I D number जो हम उसको प्रोवाइड करते हैं या फिर उसको एम आर नंबर भी कहते हैं, I P D, I P I D ward, ठीक है, कि वार्ड की जो उनकी यूनिट होएगी वो, यू एच आई डी जो है हॉस्पिटल की तरफ से होता है, सबका एक मतलब हर एक का यूनिक होता है। ठीक है, उसके बाद बेड नंबर, उसके बाद जेंडर, मैरिटल स्टेटस की वो मैरिड है या अनमेरिड है, religion, occupation, address, education, date of admission, क्या मेडिकल डायग्नोसिस हुआ है, ठीक है, उनका कि क्या उनको जो है डायग्नोज हुआ है कि क्या डिजीज़ है और उनका किस चीज़ के लिए ट्रीटमेंट जो है चलना है। उसके बाद आता है सर्जरी डन, कि अगर कोई सर्जरी हमें करनी है या कोई सर्जरी हमने की है या पहले हो रखी है वो चीज़। उसके बाद बारी आती है चीफ कंप्लेंट्स की। चीफ कंप्लेंट्स क्या होती हैं? ये वो कंप्लेंट्स होती हैं जो पेशेंट रिपोर्ट करता है जब वो एक हेल्थ केयर फैसिलिटी में आता है। चीफ कंप्लेंट्स डॉक्यूमेंट होते हैं सेम मैनर में जो पेशेंट बताता है। नर्स जो है वो पूछती है, ओपन एंडेड क्वेश्चन होता है कि वो आप बता दो मुझे कि आपको क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं जब भी वो हॉस्पिटल आता है। तो पेशेंट हमें बताता है कि उसको चेस्ट पेन है या फिर उसको हेडेक हो रहा है या स्टमक एक है, उसकी जो भी प्रॉब्लम होती है वो सारी हम देखते हैं चीफ कंप्लेंट्स में। उसके बाद हम लिखते कैसे हैं डॉक्यूमेंटेशन में चीफ कंप्लेंट्स को, जैसे कि हमारे पास पेशेंट आया, उसने हमें बता दिया कि उसको जो है I am I am having difficulty in breathing for last two days, chest pain since night, I am worried that I may be having heart problem. ये चीज़ हमें पेशेंट ने बताई है, तो हमने सेम चीज़ क्या करनी है अपने डॉक्यूमेंटेशन में लिख देनी है कि डिफ़िकल्टी ब्रीदिंग है लास्ट टू डेज से, चेस्ट पेन है सिंस नाइट और मुझे डर है कि कहीं मुझे कोई हार्ट प्रॉब्लम ना हो। अगर हम ऐसे लिख देते हैं कि पेशेंट कंप्लेन कर रहा है कि उसको डिफ़िकल्टी है ब्रीदिंग में और चेस्ट पेन है, तो ये इनअप्रोप्रिएट डॉक्यूमेंटेशन है। हमें जो पेशेंट ने बताया एग्जैक्टली हमें चीफ कंप्लेंट्स में वही लिखना होता है, ये हमारी अप्रोप्रिएट डॉक्यूमेंटेशन में आता है।
उसके बाद नेक्स्ट स्टेप आता है प्रेजेंट मेडिकल हिस्ट्री। इसमें क्या होता है कि इसमें हम पेशेंट की जो डिटेल हिस्ट्री हमने जो पूछी है right from one day of the symptoms, जब भी उसको पहला सिम्टम दिखा है उस दिन से लेके अब तक जो वो हॉस्पिटल आया, अब तक की जो भी हिस्ट्री है, जो भी उसके ट्रीटमेंट के रिगार्डिंग है, वो सारी चीज़ें हम उससे पूछते हैं। फॉर एग्जाम्पल कि एक पेशेंट हमारे पास आया और उसने कहा कि उसको हाई ब्लड प्रेशर है, हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, तो हम पेशेंट से पूछेंगे कि आपको पहला साइन कब दिखा था, आपको पहला सिम्टम कब लगा था, कि आपको कब लगा था कि आपको हाइपरटेंशन की प्रॉब्लम है, आपने क्या क्या ट्रीटमेंट लिया है अभी तक, या फिर क्या क्या ट्रीटमेंट जो है आप अभी ले रहे हो, वो सारी चीज़ें हमें बताओ जिसके रिगार्डिंग हम जो है आगे देख सकते हैं कि पेशेंट को क्या प्रॉब्लम है। तो ये इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने के लिए एक निमोनिक या फिर हम कह सकते हैं निमोनिक बनाया है। तो ये आता है O P Q R S T U, ठीक है। ओ से ऑनसेट की कब सिम्टम्स आए थे, कितने दिन हो गए, कब आपने एक्सपीरियंस किया था। उसके बाद पी पार्टिसिपेटिंग फैक्टर्स की क्या क्या रीजंस और एक्टिविटीज़ हैं जो आपने मतलब दिखे थे जब आपके सिम्टम्स थे, तो आपको क्या क्या लगा था वहाँ पे, किस वजह से आ सकते हैं। उसके बाद आता है क्या क्वालिटी और क्वांटिटी। इसमें क्या होता है कि सिम्टम्स कैसे थे, कितनी इंटेंसिटी थी उनकी सिम्टम्स की, ठीक है। आर से रीज़न, कौन सा एरिया जो है बॉडी का वो अफेक्टेड है, वो चीज़ हम देखते हैं। एस से सिवियरिटी, कि जो सीवियर सिम्टम्स हैं क्या वो भी एक्सपीरियंस हुए हैं। फॉर एग्जांपल अगर हमें उनको कोई कार्डियक की डिजीज़ है पेशेंट को, उसने आके हमें कंप्लेन किया है, तो हमें देखना है कि वो कोई नॉर्मल डिजीज़ ही है, कोई नॉर्मल सिम्टम्स ही आया है या कोई सीवियर सिम्टम्स जो है पेशेंट को देखने को मिला है। उसके बाद टी से टाइमिंग, कि क्या कोरिलेशंस है कि जो कब आते हैं सिम्टम्स, डे टाइमिंग में है, कौन से ड्यूरेशन में सिम्टम्स जो हैं वो एक्सपीरियंस हो रहे हैं या कितनी बार एक्सपीरियंस हो रहे हैं एक दिन में। और यू से अंडरस्टैंडिंग, यानी कि पेशेंट ने जो भी बताया है, जो भी डिजीज़ वगैरह बताई है, तो जो भी सिम्टम्स बताए हैं तो वो किस डिजीज़ के हैं, तो उन सारी चीज़ों को समझना। तो ये पूरा एक निमोनिक है जिसकी वजह से जो हम प्रेजेंट मेडिकल हिस्ट्री है वो कलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आता है पास्ट मेडिकल हिस्ट्री। इसमें क्या होता है कि इसमें जो है इन्फॉर्मेशन होती है रिलेटेड टू द पेशेंट कि वो जिस डिजीज़ के लिए एडमिट हुआ है उससे अलग पेशेंट को कोई और डिजीज़ तो नहीं है, ठीक है। जैसे कि प्रीवियस हिस्ट्री के अकॉर्डिंग पेशेंट को क्या है, मेडिकल इलनेस है, जैसे कि हेड इंजरी, सीजर्स या कोई मेजर इलनेस तो नहीं है, या फिर पहले से ही वो कोई ऐसी मेडिकेशंस तो नहीं ले रहा है, ठीक है, और या फिर कोई ऐसी ड्रग या फूड एलर्जी जिससे कि पेशेंट को एलर्जी हो, वो सारी चीज़ें हमें उसमें लिखनी होती हैं। और कोई ऑब्स्टेट्रिक हिस्ट्री तो नहीं है, अगर है तो वो सारी चीज़ें हमें नोट डाउन करनी होती हैं पास्ट मेडिकल हिस्ट्री में। उसके बाद आता है पास्ट सर्जिकल हिस्ट्री। ये भी सिमिलरली होता है कि पास्ट में कोई हिस्ट्री मतलब कोई सर्जरी तो नहीं हुई है पेशेंट की, कोई गोल ब्लैडर का रिमूवल हुआ हो या फिर कोई माइन्यूट सी सर्जरी कहीं की हुई हो, ठीक है, तो वो सारी चीज़ें हमें जो है पास्ट सर्जिकल हिस्ट्री में लिखनी होती है कि कोई पहले कोई सर्जरी हुई है पेशेंट की या नहीं हुई है।
उसके बाद आता है family history. Family history involve करती है कलेक्शन ऑफ इंफॉर्मेशन की, जिसकी वजह से हम ट्रेस कर सकते हैं कि पेशेंट को जो प्रॉब्लम है वो उसी के पेशेंट की ही अपनी मतलब अभी पेशेंट को हुई है या उनके जनरेशन से वो आई हुई है कि पहले ही उनको ये जेनेटिक प्रॉब्लम है जो वो इनहेरिटेंस करते जा रहे हैं। तो नर्स को जो है कलेक्ट कलेक्ट करती है वो पूरी फैमिली हिस्ट्री जो तीन जनरेशन्स होती हैं उनकी एटलीस्ट, और डेवलप करती है, मतलब पूरा एक फैमिली जो है चार्ट बनाती है पिक्टोरियल फॉर्म में इस तरीके से, ठीक है। फॉर एग्जांपल इसमें क्या है कि ये बॉक्स जो है वो मेल के लिए होता है और सर्कल जो है वो फीमेल के लिए होता है। अगर मेल अनअफेक्टेड है तो ये ऐसा रहेगा, मतलब क्लियर रहेगा। अगर मैं फीमेल अनइन्फेक्टेड है तो ये भी क्लियर रहेगा। अगर अफेक्टेड है तो थोड़ा कलर्ड, और अफेक्टेड डिसीज्ड है तो ये ऐसे क्रॉस, ठीक है। तो ये इस तरीके से हम इसको शो कर सकते हैं। ये जन जनरेशन वन है, फादर और मदर। अब इसमें क्या है, फादर क्या हो गया इसमें अफेक्टेड हो गया, फिर बच्चे नीचे बच्चे आ गए, यहाँ पे एक गर्ल हुई और यहाँ पे एक बॉय हुआ, ठीक है, और यहाँ पे एक गर्ल हुई। अब ये डिजीज्ड है और ये अफेक्टेड है। तो इस तरीके से हम जो है ये फैमिली चार्ट यहाँ पे बनाते हैं। उसके बाद बहुत सारे ऐसे सिंबल्स हैं जो यूज़ होते हैं एक फैमिली ट्री बनाने के लिए या एक फैमिली को जो चार्ट करने के लिए हमें। तो बॉक्स जो है वो मेल के लिए होता है, फीमेल के लिए हम सर्कल बनाते हैं। अननोन अगर सेक्स है तो हम ऐसे डायमंड शेप बनाते हैं। डिसीज़ के लिए हम बॉक्स में ऐसे लगाते हैं। उसके बाद अगर स्पॉन्टेनियस अबॉर्शन है तो हम ट्रायंगल बनाते हैं। टर्मिनेटेड प्रेगनेंसी है तो ट्रायंगल में एक स्लैश डालते हैं। करंट पेशेंट है कि उसको अभी कोई डिजीज़ हुई है तो ऐसे एरो के साथ बॉक्स बनाते हैं, स्क्वायर बनाते हैं। अगर बहुत सारे साइकेट्रिक डायग्नोस अगर हुए हैं तो हम ऐसे तीन जो है स्क्वायर बनाते हैं और एक कलर्ड होता है और दो में ऐसे लाइनिंग्स होती हैं। अगर अनसर्टेन साइकेट्रिक डायग्नोसिस है तो हम जो है स्क्वायर बना के उसमें क्वेश्चन मार्क डालते हैं। पेरेंट्स या फिर स्पाउस है तो हम उसको क्या करते हैं, ऐसे कनेक्ट करते हैं, ठीक है। अब ये जैसे ये फादर है और ये इनकी मदर है तो ये मैरिड हैं इस तरीके से। कॉन्सेंशियस पेरेंट्स हैं तो ऐसे दो दो जो हम उससे कनेक्ट करते हैं। सेपरेटेड या फिर डाइवोर्स्ड पेरेंट्स हैं तो हम ऐसे कनेक्ट करके ऊपर से स्लैश लगा देते हैं। सिबलिंग्स अगर होंगे तो हम उनको ऐसे अटैच करते हैं। मोनोजाइगोटिक ट्विंस हैं तो सेम स्क्वायर बना के उसको ऐसे अटैच करके और एक बीच में से ट्रायंगल जैसे हम यहाँ पे शेप दे देते हैं। डाइ डाइजोगाइट है तो वहाँ पे ट्रायंगल जैसी शेप नहीं देते, बस उसको ऊपर से कनेक्ट कर देते हैं। उसके बाद ट्विंस हैं लेकिन अनसर्टेन जो जोगोसिटी है तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क आ जाएगा। अगर चाइल्ड अडोप्टेड है फैमिली में तो स्क्वायर बना के बिग ब्रैकेट और ऊपर दो ऐसे डॉट डॉट, ठीक है। और चाइल्ड अडोप्टेड है आउट ऑफ फैमिली तो क्या करेंगे, ऐसे ही सेम स्क्वायर बनाया, बिग ब्रैकेट और एक ऐसे ऊपर से अटैच कर देंगे।
उसके बाद आता है पर्सनल हिस्ट्री। अब पर्सनल हिस्ट्री क्या होती है? ये एक खुद की लाइफस्टाइल हिस्ट्री के अकॉर्डिंग होती है, जो पेशेंट है ये उसी के बारे में होती है, उसकी कैसा लाइफस्टाइल है, क्या उसकी हैबिट है, क्या उसके फैक्टर्स हैं, कि क्या रीजंस हैं उसको डिजीज़ होने के। जैसे कि अगर बहुत ज़्यादा बाहर का खाते हैं या बहुत ज़्यादा स्वीट्स डेली अगर कोई ले रहा है या बहुत ज़्यादा ऑयली फूड अगर खा रहा है तो वो उसकी अपनी पर्सनल हिस्ट्री होगी, ठीक है। तो पर्सनल हिस्ट्री में क्या क्या आएगा? डाइट, फिजिकल एक्टिविटीज़, हैबिट्स जैसे कि स्मोकिंग हो गया, ड्रिंकिंग हो गया, तो ये सारी चीज़ें आती हैं हमारी पर्सनल हिस्ट्री में। ये जो है इंक्लूड करता है इंफॉर्मेशन कलेक्शन को, लेकिन इन्वायरमेंटल कंडीशंस भी जो हैं इसमें इंक्लूडेड होती हैं, क्योंकि ज़रूरी नहीं है ना कि हमें जो डिजीज़ कंडीशन है वो हमारी ही लाइफस्टाइल की वजह से हो। क्या पता हम किसी चीज़ के रिस्क फैक्टर हों जिसकी वजह से जो है कोई बाहर, अभी जैसे कोविड हो गया था तो उसमें हम चाहे ओनली फूड खा रहे थे नहीं खा रहे थे, लेकिन वो बहुत ज़्यादा चांसेस थे इन्वायरमेंटल कंडीशन की वजह से कि हमें डिजीज़ कंडीशन हो सकती थी। तो ऐसे जो रिस्क फैक्टर्स हैं वो भी डिजीज़ कंडीशन को लीड कर सकते हैं।